हेलो एवरीवन, आज सारे वेजिटेरियंस व्यूअर्स के लिए मैं लेके आई हूँ आज soya chunks biryani. काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है खाने में और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने one and half cup rice ले लिया, अच्छे से धो के मैंने इसको हाफ आवर्स के लिए पानी में सोक करके रख दिया। तो यहाँ पे बिरयानी के मसाले के लिए मैंने एक ऑनियन पेस्ट बना लिया, तकरीबन टू स्पून होगा। और यहाँ पे ले लिया मैंने garlic two spoon, ginger one and half spoon, half cup दही, एक कप स्लाइस किया हूँ onion, half cup tomato puree और साथ में धनिया और मिर्ची का पेस्ट टू स्पून। और यहाँ पे ले लिया है मैंने कुछ तेज़पत्ता, इलायची, दालचीनी, बड़ी इलायची, जीरा, ब्लैक पेपर और लौंग और एक गार्लिक कैप्सिकम। और इस तरह से मैंने टमाटर को स्लाइसेस कर लिया, एक ही टमाटर लिया मैंने बड़ा वाला। तो गाइस soya biryani बनाने के लिए हमें चाहिए soya chunks. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे one and half cup soya chunks ले लिया। तो इसको हमें अभी भिगो के रखना है गर्म पानी के साथ, ताकि अच्छे से फूल जाए और काफ़ी सॉफ्ट बने। जब तक हमारा soya chunks रेडी हो जाए तो यहाँ पे मैंने चावल को चढ़ा दिया है। तो यहाँ पे ऐड करना तेज़पत्ता, इलायची, वन स्पून घी, ताकि हमारा राइस हो ना खिला खिला बने और एक अच्छा सा राइस से फ्लेवर आए घी का। तो यहाँ पे हमें राइस को 80 परसेंट कुक करना था, तो कुक हो चुका है हमारा राइस। एक्स्ट्रा वाटर को मैंने सेपरेट कर दिया है और ये देखिए गाइस 80 परसेंट कुक हो चुका है। अभी इसको साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो soya chunks है ना, ये फाइव मिनट्स हो चुका है, तो काफ़ी अच्छा फूल चुका है, काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। तो मैंने यहाँ का भी जो एक्स्ट्रा वाटर है उसको भी मैंने सेपरेट कर दिया है। तो यहाँ पे एक पतीला ले लिया है, इसमें ऐड करना है थ्री स्पून घी। तो घी में बनाऊंगी, काफ़ी टेस्ट अच्छा आता है। और इसमें जाएगा कुछ खड़े मसाले। अभी इसमें ऐड करूँगी स्लाइसेस किया हुआ ऑनियन। तो इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए गाइस, हमारा जो ऑनियन है ना गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें अभी ऐड करूँगी मैं ऑनियन का पेस्ट, तकरीबन टू स्पून होगा। और इसमें ऐड करूँगी garlic two spoon, ginger one and half spoon और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अभी इसको अच्छे से मिक्स करना है हमें। और इसमें ऐड करूँगी half cup tomato puree, half cup दही, अच्छे से मिक्स कर देना है। और ऐड करना है हल्दी, जीरा पाउडर वन स्पून, धनिया पाउडर वन स्पून। अभी इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर हमें लो फ्लेम पे फाइव मिनट्स के लिए कवर कर दिया था। तो ये देखिए मसाला हमारा फ्राई हो चुका है। तो इसमें करना है स्लाइसेस किया हुआ ऑनियन।
अभी इसमें जाएगा soya chunks. अभी soya chunks को हमें अच्छे से फ्राई करना है मसाले के साथ, ताकि इसका जो रो स्मेल है ना वो चला जाए। तो इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके वन मिनट्स के लिए मैंने कवर कर दिया था। फिर से मैंने इसको इस तरह से चला लूँगी ताकि चिपक ना जाए नीचे। तो उसके बाद ऐड किया मैंने पोटैटो, अगर आपको पसंद है तो स्किप कर सकते हो। नेक्स्ट हमने इसमें ऐड किया धनिया और मिर्ची का पेस्ट और कुछ हरी मिर्ची, one spoon red chilli powder और एक गार्लिक। तो गार्लिक इस तरह से बिरयानी में काफ़ी टेस्ट अच्छा लगता है खाने में। मैंने एक ही ऐड किया, आप दो तीन भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने फिर से फाइव मिनट्स के लिए कवर कर दिया ताकि मसाले के साथ ना अच्छे से फ्राई हो जाए soya chunks. और इस तरह से हमको एकदम लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो अभी मैं इसमें ऐड करूँगी पानी, एक कप पानी ऐड कर दिया। अभी इसमें कवर कर दिया मैंने फाइव मिनट्स के लिए। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो मसाला है ना काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी इसमें जाएगा कैप्सिकम और टमाटर, इस तरह से काट के मैंने ऐड कर दिया है। तो इसे देखने में भी अच्छा लगता है। तो इसको टू मिनट्स के लिए कवर कर दूँगी। तो गैस यहाँ पे देखिए अभी रेडी हो चुका है हमारा बिरयानी बनने के लिए, मतलब राइस इसमें ऐड कर सकती हूँ अभी। तो इस तरह से हमें राइस को स्प्रेड कर देना है। तो गाइस अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। और जिसने भी मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं इसको कवर करके रख दिया हूँ। तो अभी इसमें मैं थोड़ा सा राइस ले लिया प्लेट में, इसमें ऐड करूँगी फूड कलर ताकि देखने में भी मज़ा आए। जैसे देखने में मज़ा आएगा तो खाने में भी अच्छा लगेगा। और गाइस खास करके ना बच्चे भी मतलब इंटरेस्टेड होते हैं इस तरह से मतलब कलरफुल देखने से। तो इस तरह से मैंने राइस के ऊपर स्प्रेड कर दिया। अभी इसको कवर कर दूँगी कम से कम फाइव मिनट्स के लिए एकदम लो फ्लेम पे, ताकि जो इसका बिरयानी का अरोमा है ना काफ़ी अच्छे से फैल जाए। ये देखिए हमारा जो राइस है ना काफ़ी खिला खिला बन चुका है, बिरयानी भी रेडी हो चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस काफ़ी टेस्टी होता है, इस तरह से आप बना के खा सकते हो। तो मैंने ये खास करके मेरे जो वेजिटेरियन व्यूअर्स है ना उसके लिए बनाई हूँ soya biryani. तो गाइस जाते जाते एक लाइक तो बनता है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे, तब तक के लिए bye bye, see you soon guys.